Hi, this is Manish Sharma, welcome to my YouTube channel. So last video में मैंने आपको बताया था निफ्टी का टारगेट 14,000 पॉसिबल है और BankNifty का टारगेट मैंने आपको बताया था 31,000, 31,500। अब ये वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे आने वाले वीक में क्या लेवल्स पॉसिबल है निफ्टी BankNifty में, और मैं आपको पाँच स्टॉक्स बताऊंगा जिसमें आप स्विंग ट्रेडिंग के लिए आने वाले वीक में ध्यान दे सकते हो। ये BankNifty का डेली चार्ट है और आप यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने लास्ट टाइम आपको यहाँ पर बाय दिया था क्योंकि यहाँ पर इसने फ्रेश ब्रेकआउट दिया था। इसी लेवल के आसपास ये बार बार सपोर्ट ले रहा है। आप देख सकते हो यहाँ पर इसने ब्रेकआउट दिया, यहाँ पर आप देख सकते हो इस लेवल के आसपास इसने ब्रेकआउट दिया था, यहाँ पर सेलर्स को ट्रैप किया था, उसके बाद ये ग्रीन कैंडल्स हुआ और यहाँ से काफी अच्छी रैली हमें देखने को मिली। ये लेवल से ब्रेकआउट दिया है, लेकिन आप देखो फॉलो थ्रू बाइंग ब्रेकआउट के बाद कंप्लीटली मिसिंग है, मतलब ब्रेकआउट के बाद ग्रीन कैंडल नहीं बना है, ब्रेकआउट के बाद प्राइसेस उसी के आसपास कंसोलिडेट कर रहा है, एक नैरो रेंज में ट्रेड कर रहा है। ये जो रेड कैंडल है इसका लो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों? ये जो रेड कैंडल है इसका नाम है हैंगिंग मैन पैटर्न और इसका लो जो है वो एग्जैक्टली ये जो लास्ट ब्रेकआउट दिया था इसी का लो है। तो ये रेड कैंडल के लो के नीचे अगर प्राइसेस ट्रेड करने लगता है तो आपको BankNifty में करेक्शन देखने को मिल सकता है, और अगर ये हैंगिंग मैन कैंडल का हाई क्रॉस कर लेता है तो वापस एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड हमें देखने को मिल सकता है। तो अभी थोड़ा सा BankNifty में व्यू साइडवेज है, रेंज बाउंड है। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे बाय करना चाहिए, एग्जैक्टली कौन से लेवल पे सेल करना चाहिए, ये अभी क्लियर नहीं है। बट कोई भी लेवल ब्रेक होता है तो मैं आपको Telegram चैनल में जरूर अपडेट कर दूंगा। मेरे Telegram चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां पर मैं आपको अपडेट कर दूंगा। लेकिन आप लॉजिक समझो, ये जो हैंगिंग मैन है इसका हाई और लो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है फर्दर डायरेक्शन के लिए, क्योंकि अगर आप देखो ये डेली चार्ट है और लास्ट दो दिन का जो कैंडल है ये हैंगिंग मैन के हाई लो के इनसाइड ही बना रहा है। ये हैंगिंग मैन हाई लो के अंदर ही ये दो दिन का कैंडल है। ऊपर की तरफ ब्रेकआउट या नीचे की तरफ ब्रेकडाउन ये दे सकता है BankNifty। अगर ये हैंगिंग मैन का हाई क्रॉस करता है तो एक अपसाइड रैली हमें देखने को मिल सकती है, वापस अप ट्रेंड कंटिन्यू हो सकता है और 31,800 और 32,000 तक के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। लेकिन अगर ये हैंगिंग मैन का लो टूटता है तो एक शार्प करेक्शन हमें देखने को मिल सकता है। तो ये हैंगिंग मैन का मैं आपको हाई और लो दोनों बता देता हूं, आप पहले ये लिख लो हाई लो, क्योंकि ये लेवल्स काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हैंगिंग मैन का जो हाई है वो 31,549 है, मतलब आप 31,550 लिख लेना, round off number, psychological number 31,550 के ऊपर BankNifty बाय रहेगा। और ये हैंगिंग मैन कैंडल का आप लो भी लिख लो 31,030। सो इस लेवल को आप राउंड ऑफ नंबर में कन्वर्ट कर लो 31,000।
31,000 के नीचे अगर गया तो BankNifty में एक शार्प करेक्शन हमें देखने को मिल सकता है। तो अभी थोड़ा सा साइडवेज व्यू है, रेंज बाउंड व्यू है। हो सकता है BankNifty ये 500 पॉइंट की रेंज में ही रहे एक दो दिन में और उसके बाद हमें फ्रेश ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हमें देखने को मिले। ये 15 मिनट का चार्ट है BankNifty का और 15 मिनट के चार्ट पे भी आप देख सकते हो लास्ट तीन दिन में प्योरली हमें कंसोलिडेशन देखने को मिला है, एक साइडवेज मोमेंटम देखने को मिला है। ये डर्वस बॉक्स थियरी है, बॉक्स में ही ट्रेड कर रहा है। सो अभी कोई फ्रेश ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हमें BankNifty में देखने को नहीं मिल रहा है। अगर आपको कोई डायरेक्शनल ट्रेड लेना है तो जो मैंने आपको लेवल्स बताए हैं उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा। 31,550 के ऊपर बाय करना है BankNifty को, 31,000 के नीचे सेल करना है। ये निफ्टी का डेली चार्ट है और आपको याद होगा मैंने आपको बताया था यहाँ पर सेलर्स ट्रैप हुए हैं और ये वापस ऊपर जा सकता है, 14,000 का टारगेट अचीव हो सकता है। ये मैंने आपको लास्ट मार्केट एनालिसिस वाले वीडियो में बताया था। अब ध्यान से सुनना, ये जो ब्रेकआउट लेवल है उसके बाद हमें रैली देखने को मिली है, लेकिन अगर BankNifty में करेक्शन देखने को मिलता है तो निफ्टी ये लेवल को एक बार वापस रीटेस्ट भी कर सकता है। 31,750, 31,800 ये लेवल्स एक बार वापस रीटेस्ट भी कर सकता है और रीटेस्ट करने के बाद ऊपर जा सकता है। और मैंने आपको लास्ट वीडियो में क्लियरली बताया था निफ्टी जो है वो आउट परफॉर्मेंस करेगा BankNifty को और BankNifty में हमें अंडर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। निफ्टी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है as compare to BankNifty. Nifty में जो अभी भी ट्रेंड है वो ऊपर की तरफ ही है, ट्रेंड बुलिश ही है। कोई भी डिप मिलता है आपको डिप में बाइंग की तरफ ध्यान देना है। 13,800 के आसपास काफी अच्छा बाय रहेगा। 50-60 पॉइंट का आपको स्टॉप लॉस मेंटेन रखना है और वापस हमें एक अपसाइड रैली देखने को मिल सकती है। आई होप आपको ये सिंपल प्राइस एक्शन समझ में आ रहा होगा। यहाँ से एक रैली थी, एक डीप दे सकता है ये, यहाँ पर ये ब्रेकआउट लेवल वापस रिटेस्ट कर सकता है और उसके बाद ऊपर जा सकता है। सो सिंपल प्राइस एक्शन मैं आपको बता रहा हूँ निफ्टी के डेली चार्ट पे। अगर आप निफ्टी का 15 मिनट का चार्ट देखो तो कोई खास पैटर्न बना नहीं है इसमें, खाली ये एक बायर्स का कैंडल था। उसके बाद अगर आप देखो ये बायर्स का कैंडल जब हाई क्रॉस हुआ है उस बाद प्योरली कंसोलिडेशन हमें देखने को मिला है। सो बायर्स अभी भी कंट्रोल कर रहे हैं प्राइसेस, क्योंकि ये कैंडल का लो अभी भी टूटा नहीं है। It means buyers are controlling the prices, buyers अभी भी कंट्रोल कर रहे हैं प्राइसेस को। तो निफ्टी में हमें आउट परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है। निफ्टी अभी भी स्ट्रॉन्ग है as compare to BankNifty. BankNifty का मैंने आपको लेवल्स बता दिए हैं और निफ्टी में अगर कोई भी डिप मिलता है 13,750, 13,800 के आसपास तो काफी अच्छा बाय रहेगा। अब डिस्कस करते हैं स्टॉक्स। मैं आपको पांच स्टॉक्स बताऊंगा जिसमें आप पोजिशनल स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हो आने वाले वीक में। सबसे पहला स्टॉक है सेल आईसीआईसीआई बैंक। क्यों मैं सेल बोल रहा हूं ध्यान देना। यहाँ पर ये रेजिस्टेंस था और ये रेजिस्टेंस को इसने फ्रेश ब्रेकआउट दिया था। आप देख सकते हो ये green candle clean and clear ये रेजिस्टेंस के ऊपर क्लोज हुआ था, लेकिन इमीडिएटली आप देखो इसमें एक रेड कैंडल बन गया है और अब ये जो पैटर्न बना है ये बेरिश एंगल्फिंग पैटर्न है और अगर ये रेड कैंडल का लो टूटता है तो ये फॉल्स ब्रेकआउट हो जाएगा।
फॉल्स ब्रेकआउट होने के बाद जब प्राइसेस गिरता है तो बहुत जोर से गिरता है। तो इसमें आप सेलिंग की तरफ ध्यान दे सकते हो। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे सेल करना है मैं आपको Telegram Channel में बता दूंगा, लेकिन आप ये टारगेट के लिए ट्रेड कर सकते हो 490 500 तक के टारगेट के लिए आईसीआईसीआई बैंक काफी अच्छा सेल रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है इंडिगो। इंडिगो में भी एक पैटर्न बन रहा है, हेड एंड शोल्डर पैटर्न। ध्यान से देखना, मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पर आपको clean and clear head and shoulder pattern दिख रहा होगा। ये लेफ्ट शोल्डर है, ये राइट शोल्डर है और यहाँ पर ये हेड है। और यहाँ पर आप देख सकते हो ये बेरिश हरामी पैटर्न भी बना है। अगर इसका लो टूटता है तो एक शार्प फॉल हमें देखने को मिल सकता है और मुझे लगता है ये 1300 तक भी आ सकता है आने वाले दिनों में। पॉसिबल है जैन सीरीज में आने वाले दिनों में हमें 1300 1400 तक के लेवल्स भी हमें देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि जो हेड एंड शोल्डर का टारगेट होता है वो बहुत बड़ा होता है। ध्यान से देखना हेड एंड शोल्डर का टारगेट कैसे कैलकुलेट करते हैं वो भी मैं आपको समझाता हूँ। ये जो हेड है, यहाँ से हेड एंड शोल्डर का जो पूरा हाइट है हेड से लेकर यहाँ तक, अगर ये ब्रेकडाउन देता है यहाँ पर तो head and shoulder neckline breakdown हो जाएगा ये। और अगर ये नेकलाइन से ब्रेकडाउन दे देता है स्ट्रांगली तो यहाँ से 14% का फॉल हमें और देखने को मिल सकता है। हेड से लेकर जो नेकलाइन है वहां तक 14% आता है, तो नेकलाइन से लेकर नीचे की तरफ 14% डाउनफॉल हमें देखने को मिल सकता है, यानी 1280 1300 तक के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं इंडिगो में। बट ये मैं आने वाले आपको एक हफ्ते का टारगेट नहीं दे रहा, ये पॉसिबल है जैन सीरीज के एंड में या फेब सीरीज में आपको देखने को मिल सकता है। तो इंटर ग्लोब आप सेलिंग की तरफ ज्यादा ध्यान दे सकते हो। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे सेल करना है मैं आपको Telegram Channel में बता दूंगा। नेक्स्ट स्टॉक है हिंडाल्को सेल। हिंडाल्को सेल में क्यों बोल रहा हूँ, ध्यान से देखना, प्योर प्राइस एक्शन इसमें है और सिंपल मैं डाउ थियोरी यूज कर रहा हूँ। यहाँ पर एक प्राइस स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में था, ये हाई और ये हाई आप देख सकते हो लोअर हाई है, ये लो और ये लो आप देख सकते हो लोअर लो है। उसके बाद ये जो हाई बना है ये भी लोअर हाई है, आप देख सकते हो। सो अगर मैं ये लाइंस को ज्वाइन करूं, यहाँ पर आप क्लीन एंड क्लियर देख सकते हो lower high lower low formation चालू हो चुका है। कहीं ना कहीं ट्रेंड रिवर्सल के साइन है हिंडाल्को के डेली चार्ट पे, तो पॉसिबल है हमें यहाँ पर एक नया लो और देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये जो प्रीवियस लो था अगर ये ब्रेक करता है तो यहाँ पर 210 तक के लेवल्स भी हमें देखने को मिल सकते हैं हिंडाल्को में। तो हिंडाल्को भी काफी अच्छा शॉर्ट रहेगा। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे सेल करना है मैं आपको Telegram Channel में बता दूंगा। चौथा स्टॉक होगा अडानी पोर्ट। अडानी पोर्ट में आपको बाइंग की तरफ ज्यादा ध्यान देना है, क्यों देना है ध्यान से देखना। क्लीन एंड क्लियर इसने 52 वीक फ्रेश ब्रेकआउट दिया है और काफी अच्छे कैंडल के साथ इसने ब्रेकआउट दिया है और ट्रेंड जो है वो स्ट्रांगली अप ट्रेंड में ही है। तो अदानी पोर्ट काफी अच्छा बाय रहेगा। मुझे लगता है आने वाले दिनों में इसमें 540 550 तक के लेवल्स इजीली देखने को मिल सकते हैं। और अगर आप देखो ये राउंड ऑफ साइकोलॉजिकल नंबर के ऊपर ही क्लोज हुआ है। 500 का जो राउंड ऑफ नंबर है साइकोलॉजिकल लेवल जो है उसके ऊपर ही क्लोज हुआ है, तो वो भी एक बहुत बड़ा पॉजिटिव साइन है स्टॉक के लिए। और काफी अच्छे ग्रीन कैंडल के साथ में ये क्लोज हुआ है। इसने clean and clear daily chart पे 52 वीक फ्रेश ब्रेकआउट दिया है, इसीलिए आपको अदानी पोर्ट में बाइंग की तरफ ज्यादा ध्यान देना है। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे बाय करना है मैं आपको Telegram Channel में बता दूंगा। लास्ट स्टॉक टीसीएस बाय होगा। टीसीएस टीसीएस मुझे बाय क्यों लग रहा है ध्यान से सुनना। ये एक अपवर्ड चैनल में ट्रेड कर रहा है।
अगर आप पैटर्न ध्यान से देखो, दो तीन रेड कैंडल्स बनते हैं, उसके बाद अचानक एक ग्रीन कैंडल बनता है और वापस प्राइसेस ऊपर चला जाता है। एक रेड कैंडल बना, उसके बाद वापस ग्रीन कैंडल बना और प्राइसेस ऊपर चला गया। यहाँ पर भी अगर आप देखो, ये पैटर्न सेम पैटर्न फॉलो कर रहा है। दो रेड कैंडल बना, उसके बाद वापस एक ग्रीन कैंडल बना। अब ये कैंडल का अगर हाई टूटेगा तो वापस ये अप ट्रेंड में कंटिन्यू कर सकता है और चैनल में ट्रेड कर सकता है। यहाँ से 3000, 3050 तक के लेवल्स हमें इजीली देखने को मिल सकते हैं टीसीएस में, क्योंकि ये एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में ट्रेड कर रहा है। हर एक दो रेड कैंडल के बाद इसमें ग्रीन कैंडल देखने को मिलता है और नीचे के लेवल से हमें बाइंग देखने को मिल जाती है। तो टीसीएस भी काफी अच्छा बाय रहेगा। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे बाय करना है मैं आपको Telegram Channel में बता दूंगा। ये मेरा Telegram Channel है, आप Telegram Channel का नाम भी देख सकते हो, Intraday ट्रेडर्स Manish Sharma। ये पांचों स्टॉक्स के लेवल्स मैं आपको ये Telegram Channel में कल मॉर्निंग में ही अपडेट कर दूंगा, कौन से लेवल पे बाय करना है, कौन से लेवल पे सेल करना है। इसके साथ में मैं आपको बता दूं कि मेरे Telegram Channel में आपको option selling and option buying के ट्रेड्स मिलते हैं निफ्टी BankNifty में, और स्टॉक्स के cash market intraday level trades भी मिलते हैं। तो आपको Intraday ट्रेड्स भी मिलते हैं कैश सेगमेंट के लिए, और आपको निफ्टी BankNifty में option selling and options buying के ट्रेड्स भी मिलते हैं। तो आप Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना। सो आई होप आपको ये वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, जो मैंने एनालिसिस किया ईच एंड एवरी स्टॉक्स में, इंडेक्स में, अगर आपको ये अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। Thanks lot for watching the video. See you in the next video.